नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Civil Engineering Pedia. दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जब हम छत ढलान करते हैं तो वहाँ पे हम स्टील बार यूज़ करते हैं। स्टील बार का जो दो स्टील बार का Minimum दूरी कितनी होनी चाहिए और मैक्सिमम दूरी कितनी होनी चाहिए। अगर आपके पास स्ट्रक्चरल ड्राइंग नहीं है तो Minimum spacing कितनी रखेंगे दो बार के बीच में और मैक्सिमम आप कितना रखेंगे, ये चीज़ मैं इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूँ। तो मेन बार और डिस्ट्रीब्यूशन बार के लिए दोनों के लिए हम इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आज का वीडियो शुरू। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं मेन रेनफोर्समेंट की, यानी कि मेन टेंसाइल रेनफोर्समेंट की। जब अगर सपोज जब हम स्टील बार प्रोवाइड करते हैं तो जो मेन बार होती है और एक डिस्ट्रीब्यूशन बार होती है। अगर आप देखे होंगे छत जब हम ढलान करते हैं तो जो लेबर लोग और मिस्त्री लोग होते हैं तो वहाँ पे दो डायरेक्शन में स्टील बार को प्रोवाइड करता है, एक एक्स डायरेक्शन और एक वाई डायरेक्शन। जब हम मेन बार की हम बात करते हैं तो मेन बार अगर 2-वे स्लैब है तो मेन बार दोनों डायरेक्शन में प्रोवाइड किया जाता है। उस दौरान आपका जो दो स्टील बार का जो Minimum डिस्टेंस होनी चाहिए आपका कम से कम 3 इंच होनी चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, फिर बता रहा हूँ कि जो दो स्टील बार का जो Minimum spacing होनी चाहिए आपका 3 इंच होनी चाहिए और मैक्सिमम स्पेसिंग जो होनी चाहिए आपका 3 mm होनी चाहिए। लेकिन जनरली क्या होता है फ्रेंड्स, आप मैक्सिमम 3 से mm बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए मैं रिकमेंड करूँगा आपको आप 6 इंच तक दे सकते हैं, क्योंकि 3 इंच स्पेसिंग अगर प्रोवाइड करते हैं, Minimum 3 इंच दे सकते हैं आप। अगर 3 इंच स्पेसिंग प्रोवाइड करते हैं तो वहाँ पे नंबर ऑफ स्टील बार जो है वो ज़्यादा यूज़ हो जाता है, तो इसीलिए आप 6 इंच आप रख सकते हैं अगर आपके पास स्ट्रक्चरल ड्राइंग नहीं है। अगर आपके पास स्ट्रक्चरल ड्राइंग है तो उस अकॉर्डिंग आप लोग स्पेसिंग डिसाइड देख के वहाँ पे आप काम करवा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट आती है आपका डिस्ट्रीब्यूशन बार। डिस्ट्रीब्यूशन बार में क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन बार में कभी भी आप मेन बार से डिस्ट्रीब्यूशन बार का स्पेसिंग ज़्यादा हो जाती है, तो आप मेन बार में अगर 6 इंच दे रहे हैं तो डिस्ट्रीब्यूशन बार में 8 इंच दे सकते हैं, या तो आप अगर आपको और भी अच्छा काम करवाना है तो आप 6 इंच रख सकते हैं मेन बार में और डिस्ट्रीब्यूशन बार में। जनरली क्या होता है कि जितने भी मैंने घर अभी देखा हूँ तो सभी घर में क्या होता है कि स्ट्रक्चरल ड्राइंग में ज़्यादातर देखा जाता है नॉर्मल रेसिडेंशियल बिल्डिंग में अगर 2-3 तला का मंजिला का घर बना रहे हैं तो उसमें दोनों यानी कि मेन बार और डिस्ट्रीब्यूशन बार में 6-6 इंच का स्पेसिंग दिया जाता है। तो आप इतना रखेंगे तो काफ़ी स्टैंडर्ड होती है। अगर उससे भी अच्छा आपको करना है तो आप लोग 3 इंच तक दे सकते हैं, 3 इंच 4 इंच। ठीक है फ्रेंड्स।